हिटले दी सरासर, हिटले दी सरासर, सरासरी जोला, नयु नयु ब्योच मिठी मिठी छुई लगोला। हे हम्म, अरे गुरो स्वामी गुरो हाँ। अरे मैं ढस नहीं छुआ हे ज़िंदगी जी मैं घल घोल दूँ। हे गुरो स्वामी गुरो।
रामलीला का बंदर से और Uttarakhand का सुपरस्टार, ये कैसी जर्नी रही?
क्रीम पाउडर में भी हुआ। मैं क्रीम पाउडर करना नहीं चाह रहा था।
एक सवाल अक्सर लोग लड़ते रहते हैं कि Pannu Gusain टिहरी के हैं, Pannu Gusain पौड़ी के हैं, Pannu Gusain चमोली के हैं। तो आज Pannu Gusain खुद बताएंगे कि वो कौन से जिले से हैं।
मैं पहला ऐसा कलाकार होऊंगा शायद <laughs> जो Uttarakhand से लोग शहरों में आते हैं और लेकिन मैं शहर से Uttarakhand गया रोजगार के लिए।
आज मेरे साथ मौजूद हैं Uttarakhand के सुपरस्टार Pannu Gusain. पन्नू भाई, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Uttarakhand aaj tak के सभी दर्शकों को नमस्कार और नेगी जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
बड़ी मुश्किल से हाथ आए हैं आपको बता दें। और शुरुआत बचपन से, और बचपन आपका बीता दिल्ली की गलियों में, तो कैसा बचपन कैसा रहा? बचपन से शुरुआत करता हूँ।
बचपन बहुत ही मज़े में रहा, जैसे बचपना होता ही है बच्चों का। और दिल्ली दक्षिणपुरी की गलियों में बहुत राज किया हम लोगों ने, बहुत मस्ती करी। और बचपन की तो मैं अगर बातें बताऊं तो शायद वीडियो का मेरा जो Interview वो छोटा पड़ जाएगा बहुत। तो अगर आपको कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हैं बचपन की कुछ बातें, मैं ज़रूर बताऊंगा। लेकिन बचपन तो मेरा बहुत ही यादगार है, बहुत ज़्यादा।
पढ़ाई आपकी दिल्ली में हुई?
जी, पढ़ाई लिखाई सब दिल्ली में ही हुआ है, क्योंकि जन्म दिल्ली का था तो पढ़ाई लिखाई भी दिल्ली में करी, मौज मस्ती भी दिल्ली में करी, बचपना भी दिल्ली में गुजरा। हाँ, रोजगार के लिए बस Uttarakhand गया मैं। मैं पहला ऐसा कलाकार होऊंगा शायद <laughs> जो Uttarakhand से लोग शहरों में आते हैं और लेकिन मैं शहर से Uttarakhand गया रोजगार के लिए।
ये सही बात कही, लोगों की जन्मभूमि पहाड़ होती है और कर्मभूमि शहर। Pannu Gusain इकलौते ऐसे एक्टर है जिनकी जन्मभूमि शहर और कर्मभूमि पहाड़ रही है। तो बचपन से ही आपको पन्नू राजा कहा जाता था। शायद बचपन में ही लोगों को अंदेशा था कि ये इंसान एक, एक आने वाले वक्त में Uttarakhand में राज करेगा, इसीलिए बचपन में राजा आपको कहा जाता था।
राजा का मतलब ऐसा था कि उस टाइम पे कुछ ऐसे नाम बड़े क्लिक होते थे, राजा, रॉकी, है ना, कुछ ऐसे नाम थे। तो जैसे कि अपने दोस्तों में मैं ज़रा मस्करा टाइप का बहुत था, किसी की टांग खींचना, लड़ाई झगड़े में आगे रहना, मौज मस्ती में आगे रहना। तो मेरा नाम पन्नू राजा पड़ गया। तो काफ़ी साल राजा ही रहा। लेकिन एक बार मेरे पापा ने मुझे बहुत डांटा कि हम लोग खाती गुसाई हैं और ये राजा तूने क्या नाम जोड़ रखा सरनेम, इसे चेंज करो और गुसाई लगाओ। तब से फिर Pannu Gusain नाम चल रहा और तब से आ, मतलब ये मेरे लकी रहा बहुत। जैसे ही मैंने नाम चेंज किया अपना, पन्नू राजा से गुसाई कर दिया, और वैसे ही मतलब काम में भी नाम में भी प्रोग्रेस मिली मुझे बहुत।
क्योंकि गुसाई लगा के लोगों को लगाया ये तो पहाड़ का ही है। और बचपन से ही महफिलों को लूटना आपका काम रहता था। किसी भी महफिल में सबसे पहले Pannu Gusain को याद किया जाता था कि अरे पन्नू कहाँ है, उसको बुलाओ, वो डांस करेगा, वो गाना सुनाएगा या वो मिमिक्री करेगा। और बचपन में रामलीला में आप बंदर भी बनते थे।
तो बंदर से, एक रामलीला के बंदर से Uttarakhand का सुपरस्टार, आप इकलौते ऐसे एक्टर हैं जिनको बेस्ट कॉमेडियन, बेस्ट हीरो और बेस्ट विलेन का अवार्ड मिला है। तो आप सबसे बड़े सुपरस्टार अगर आपको कहा जाए अभिनय के क्षेत्र में तो ये गलत नहीं होगा। तो रामलीला का बंदर से और Uttarakhand का सुपरस्टार, ये कैसी जर्नी रही और बचपन की वो यादें बताइए कि जब आप बंदर का रोल करते थे तो लोग कैसे हंसते थे या क्या आपको टिप्पणी करते थे?
नेगी जी, मैं आपको बताना चाहूँगा सभी दर्शकों को, जब मैं छोटा था तो छोटे से ही मेरे अंदर कुछ कलाकारी थी। शायद भगवान की इच्छा थी कि मैं आगे कलाकार बनूं, लेकिन कुछ मेरे अंदर वो हुनर बचपन से ही आ गया था। तो हमारे गलियों में, मोहल्लों में जब शादी होती थी तो मुझे डांस करने के लिए लोग बोलते थे, पन्नू डांस करना है। किसी का बर्थडे है तो पन्नू डांस करना है, किसी की शादी है तो पन्नू पहले नाचेगा तब और नाचेंगे। तो ऐसे ही करते करते डांस का चढ़ा अंदर जुनून। फिर हमारे वहाँ रामलीला होती थी, पहाड़ी रामलीला दक्षिणपुरी में। तो पहाड़ी रामलीला में आप एंट्री कैसे करूँ, क्योंकि सारे बड़े रोल तो लोग करते थे। अब मुझे क्या करना था जो कि मैं यूनिक दिखूँ। तो मैं एंट्री के लिए मुझे वानर सेना का एक किरदार मिला करने के लिए, हनुमान जी की सेना में श्री राम जी के हम सेवक बने और उस किरदार को मैंने कुछ फनी बनाया रामलीला में। तो लोग मुझे देख के हंसते थे, क्योंकि जब कभी मुझे डंडा पड़ता था, मतलब जो राक्षस होते थे मुझे कभी मारते थे, तो मैं जब गिरता था ना तो गढ़वाली में ये बोए मोर क्यों मी, तो पब्लिक को एक अलग यूनिक देखने को मिला रामलीला में कि हाँ भाई ये बंदा ठेठ गढ़वाली में पिट रहा है, ठेठ गढ़वाली में चिल्ला रहा है, रो रहा है। तो इस वजह से कुछ रामलीला में मैं हिट हो गया और काफ़ी लोग दर्शक मुझे देखने आते थे। फिर धीरे धीरे मैंने रामलीला में थोड़ा सा तरक्की हो गई। फिर मैं कॉमेडी करने लगा, कभी छवि राजा बन गया, कभी डांस कर लिया, कभी कुछ कर लिया। तो ऐसे ही अलग अलग किरदार निभाए, अलग अलग किरदार मैंने निभाए और आज भी निभा रहा हूँ।
तो ये तो बचपन की बातें थी और शहर की बातें थी। अब बात करेंगे पहाड़ की। एक सवाल अक्सर लोग लड़ते रहते हैं कि Pannu Gusain टिहरी के हैं, Pannu Gusain पौड़ी के हैं, Pannu Gusain चमोली के हैं। तो आज Pannu Gusain खुद बताएंगे कि वो कौन से जिले से हैं।
मैं देवभूमि Uttarakhand का हूँ और देवभूमि Uttarakhand ऋषि मुनि की तपोभूमि। मैं बेशक मेरा जन्म दिल्ली में हुआ है, लेकिन मेरे माँ पिताजी Uttarakhand से ही है। और मेरा जो मूल जो निवास है हमारा Uttarakhand, पौड़ी गढ़वाल, पट्टी पैडुलसिंह, ग्राम गहड़, पोस्ट ऑफिस बवाखाल, ये मेरा पता है। और अगर किसी को गलत फहमी है कि मैं टिहरी से हूँ, चमोली से हूँ, मैं पूरे Uttarakhand से हूँ, लेकिन मूल निवास मेरा पौड़ी गढ़वाल है।
तो पन्नू जी पौड़ी गढ़वाल से है। आप करेंगे पहले ब्रेक की बात। शुरुआत 2002 में हुई और कैसे वो शुरुआत हुई ये आप बताइए।
देखिए, छोटे छोटे प्रोग्राम तो मैंने नेगी जी करे हैं, अपने क्षेत्र में प्रोग्राम किए। तो मुकेश कठेत जी जो मेरे गॉडफादर है, जिन्हें मैं हमेशा ही मानता हूँ, बहुत उन्हें सम्मान है, और जो Uttarakhand के एक बहुत बड़े लोक गायक कलाकार है, राइटर है, डायरेक्टर है, तो मुझे पहला ब्रेक मुकेश कठेत जी ने ही दिया था अपने एल्बम में। उस टाइम डायरेक्टर थे मुकेश कठेत जी और उस टाइम डांस डायरेक्टर थे अजय भारती और विजय भारती। मेरा पहला गाना स्वर्गीय राकेश काला जी जो कि बॉलीवुड के गायक कलाकार हैं, उनका मैंने एक गाना किया था, छम छम चूड़ी बजांदी मुखड़ी तुम्हारी प्रीत हमारी एक एल्बम थी। वहाँ से मुझे फर्स्ट ब्रेक मिला और उसके बाद निरंतर शायद मेरा काम अच्छा लगा लोगों को, तो छोटे मोटे काम मिलते रहे और मेरा ये सफ़र शुरू हुआ।
तो वही है ना, एक ब्रेक की ज़रूरत थी और फिर पन्नू राजा या Pannu Gusain अपनी अपने सफ़र पे निकल पड़े। पन्नू भाई, एक और मैं क्वेश्चन आपसे ये करूँगा कि जब आपको पहला जो गाना आपने बताया, उसके बाद आपका जो पहला सुपरहिट गीत था, जो कि आज भी अगर पहाड़ों में नई शादी होती है और दूल्हा दुल्हन अपने ससुराल के या अपने निवास की ओर प्रस्थान करते हैं तो गाना बजाया जाता है कि नयु नयु ब्योच मीठी मीठी छुई लगोला। तो वो गाना कितना महत्वपूर्ण और कितना यादगार है आपके जीवन में?
हर कलाकार के लिए उनकी लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट आता है। जब मैं इस इंडस्ट्री में काम कर रहा था, जब मेरे कुछ छोटे मोटे नंबर निकल रहे थे, तो अनिल बिष्ट जी जो Uttarakhand के एक बहुत वरिष्ठ डायरेक्टर हैं, बहुत अच्छे गायक कलाकार हैं, उन्होंने और श्री नरेंद्र सिंह नेगी जी ने मुझे देखा, मेरे कुछ गाने देखे वीडियोज़ में, तो उनको लगा कि भाई एक नया कुछ लड़का आया है, दिल्ली का है, अच्छा काम कर रहा है, कुछ एक्टिंग भी डिफरेंट करता है, उसका कुछ स्टाइल थोड़ा यूनिक है। तो मुझे बुलाया गया स्पेशली इस गाने के लिए, नेगी जी की तरफ से ऑर्डर आया मुझे एक गाना करना है। मुझे कोई उम्मीद नहीं थी कि मैं ये गाना करने जा रहा हूँ, जो कि Uttarakhand का मेरे लिए एक मील का पत्थर साबित होगा। और जब मैं वहाँ गया पौड़ी, तो रात को हम बैठे थे, तो बताया गया कि ये गाना करना है, नई नई ब्योचू मीठी मीठी छुई लगोला। दोस्तों मैं आपको बताऊं, मैं मेरे पूरे बॉडी में कैसे वाइब्रेशन टाइप का हो गया कि ये गाना मैं कर रहा हूँ। मतलब जिसको हमने छोटे में सुना है, मेरे पिताजी ऑडियो कैसेट लेके आते थे, हम सुनते थे टेप रिकॉर्ड में, वो गाना मैं कर रहा हूँ। और आप यकीन करोगे दोस्तों कि <laughs> नेगी जी की वो गाना जब मैंने किया तो मेरी लाइफ में मतलब खुशियों की बहार जिसे कहते हैं ना, मतलब काम की बहार, खुशियों की बहार, फैन फॉलोइंग फुल बढ़ गई मतलब, और इतना मज़ा आया काम करने में कि। और इस गाने के ऊपर एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगा uttrakhand tak के माध्यम से। जब मैंने ये गाना किया और जब गाने की शूटिंग चल रही थी, एडिटिंग पे ही प्रीतम भरतवाण जी ने मुझे देखा कि ये लड़का कौन है जो बहुत अच्छी एक्टिंग कर रहा है, मतलब उनको मेरी एक्टिंग अच्छी लगी। उन्होंने तुरंत अनिल बिष्ट जी को एक गाना भेजा, सिरा लाई फेंदी। वो गाना भी मेरी लाइफ में बहुत सुपरहिट हुआ। उन्होंने कहा ये गाना भी Pannu Gusain से ही करवाना है। और नई नई ब्यो और सिरा लाई फेंदी, ये दोनों गाने मेरी लाइफ में मेरे लिए टर्निंग पॉइंट बन के आए और सुपर डुपर हिट गाने बने और मिलियंस में लोगों ने पसंद किया। नेगी जी।
तो एक तीर से दो निशाने हो गए मतलब। और Uttarakhand के दो प्रसिद्ध लोक गायक नरेंद्र सिंह नेगी जी और प्रीतम भरतवाण जी के गानों में आपको मौका मिला। तो अगर आप इस गीत को गाकर नहीं सुनाएंगे तो ये नाइंसाफ़ी होगी। नई नई ब्योच।
देखिए, मैं नेगी जी जैसा गाना नहीं गा सकता हूँ क्योंकि उनके चरणों की धूल भी नहीं है, वो गढ़ रतन है। लेकिन फिर भी दो शब्द। <clears throat> हिटले दी सरासर, हिटले दी सरासर, सरासरी जोला, नयु नयु ब्योच मिठी मिठी छुई लगोला, नयु नयु ब्योच मिठी मिठी छुई लगोला।
तो वो जवान सा लड़का इस गाने में पन्नू जी हैं, आपको बता दूं, और Pannu Gusain टैलेंट की खदान है। ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अभी आपने गायकी सुनी, एक्टिंग तो आप देखते ही रहते हैं, कभी खलनायक बन के, कभी नायक बन के, कभी कभी कॉमेडियन बन के लोगों को हंसाते हैं, रुलाते भी हैं। लेकिन आ, मिमिक्री, मिमिक्री की बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि बचपन से ही बॉलीवुड के कलाकारों की मिमिक्री, और वो भी अपनी भाषा में, गढ़वाली भाषा में। अगर गढ़वाली भाषा में शक्ति कपूर किसी को छेड़ेंगे तो कैसे छेड़ेंगे?
अच्छा नेगी जी, ये एक ना एक इसकी भी कोई कहानी है। जब मैंने फर्स्ट टाइम स्टेज प्रोग्राम किया था तो मैं मुझे जब मैं मुझे मालूम पड़ा कि आर के पुरम सेक्टर छः में पहाड़ी प्रोग्राम होने जा रहा है, तो मेरे दोस्त मुझे लेके गए, पन्नू चल प्रोग्राम देखने चलते, तू तो इतना अच्छा आर्टिस्ट है, कुछ कर देगा नया। तो आप बिलीव करोगे, अब मैं एंट्री कैसे मारूं क्योंकि ऑलरेडी सारे आर्टिस्ट प्रोग्राम मंच पे कर रहे थे। मैंने वहाँ पे जो उसके जो मेन थे, लीड जो कर रहे थे प्रोग्राम को, श्री जनार्दन प्रसाद नौटियाल जी, मैं उनके पास गया। मैंने कहा सर मैं उत्तराखंडी हूँ, गढ़वाली हूँ और मैं मंच पे प्रोग्राम करना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा कि भाई सारे आर्टिस्ट तो हमारे तो सारे प्रोफेशनल आर्टिस्ट हैं, आप ऐसे हम किसी को मौका नहीं दे सकते। मैंने सर किसी भी तरह मुझे मौका दीजिए। पर उन्होंने पूछा कि आप क्या करते हो ऐसा? अब मैं क्या करूँ क्या करूँ? मैंने कहा जी मैं फिल्मी कलाकारों की आवाज़ें गढ़वाली में निकाल दूंगा। वो मेरे लिए भी पहला एक्सपीरियंस था उस दिन। तो उन्होंने कहा अच्छा जी ये तो कुछ नई चीज़ बोल रहे हो आप, तो ठीक है। उन्होंने कहा भी आप बैठिए, एक बीच में अगर कोई ब्रेक लगेगा हम आपको बुलाएंगे, तब आप मिमी मिमिक्री आप कीजिएगा। आप मैंने इंतज़ार किया, भगवान को बड़ा याद किया है, भैरव बाबा देनी भेजे तू जरा कुछ दया बया दिखा दे अपनी। और ऐसे ही एक घंटे बाद मुझे बुलाया, भाई चलो भाई ज़रा बच्चे ड्रेस ही चेंज कर रहे हैं, आपको दो मिनट का वक्त मिल रहा है, आप कर लीजिए। वहाँ फर्स्ट टाइम मैंने स्कूल टाइम की मुझे याद आ गई, स्कूल में तो हम हिंदी में बोलते थे, लेकिन वहाँ उस मंच में मैंने पहली बार गढ़वाली में सभी कलाकारों की आवाज़ें निकाली, चाहे शक्ति कपूर हो, शाहरुख खान, अमजद खान साहब, धर्मेंद्र, मिथुन चक्रवर्ती, सबकी आवाज़ निकाली। और वो डायलॉग मुझे आज भी याद है, हे खाट करी झबरी छज्जमा बैठी की मुंडनी कटोर तेरा जुआ झेड़ी जाला। इसको मैंने गढ़वाली में निकाला था पहली बार। और इत्तेफाक के बाद देखिए शायद मेरी किस्मत मेरे साथ दे गई, उस प्रोग्राम में किसी की फ़ोटो नहीं आई अखबार में, मेरी फ़ोटो आई स्पेशली। <laughs> ये मेरे लिए शायद एक बहुत बड़ा भगवान का आशीर्वाद था कि
आ, मैंने शक्ति कपूर की आवाज़ में डायलॉग आपसे फरमाइश की थी, तो आप
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो Uttarakhand Tak के जितने भी दर्शक हैं उनको मैं, शायद कई लोगों ने तो मेरी आवाज़ सुनी भी होगी, पर दिल्ली में इतने प्रोग्राम होते रहते हैं मेरे, लेकिन अभी स्टूडियो में आया हूँ तो नेगी जी का कहना मानना पड़ेगा। आओ तक दिन आ दिन तक दिन आ दिन आए, अरे खाट करे जबरे तीकू कदगा बार बोले कि छज्जमा बैठे के मुंडनी कठोर आए, तेरा जुआ झड़ी जाला तीमा कीड़ा पड़ी जाला गन्ना चूस के आए।
अगर आंखें बंद करके हम सुनेंगे तो लगेगा कि शक्ति कपूर गढ़वाली में बात कर रहे हैं। ओम प्रकाश की भी बहुत अच्छी मिमिक्री आप कर लेते हैं, तो अगर कुछ कोई डायलॉग अगर आप करेंगे तो कैसा करेंगे?
हाँ, देखो भैया कृपा है भगवान की, जाओ खाट करी झबरी तीकू कदगा बार बोली रोली छजमा बैठी के मुंडनी कठोर तेमा जुआ पेड़ी जाला जुआ सरी जाला, मिथे माफ कह दिया कृपा भगवान की। Thank you.
Uttarakhand का शाहरुख खान भी आपको कहा जाता है। शाहरुख खान की मिमिक्री भी आप आ, बहुत ज़बरदस्त करते हैं। उनकी तरह आप बाहें भी फैलाते हैं और जब आप बाहें फैलाते हैं तो लगता है कि शाहरुख खान, Uttarakhand का शाहरुख खान नज़र आता है। और एक हज़ार से ज़्यादा एल्बम्स, तैंतीस फिल्में और best comedian, best hero, best villain का अवार्ड आप ले चुके हैं। तो कैसा लगता है आपको जब आप लोगों के बीच जाते हैं और लोग आपको कहते हैं कि सर एक फ़ोटो आपके साथ क्लिक करवानी है?
ये एक सपना है जो सच हो गया। रही बात शाहरुख खान की, तो शाहरुख खान मेरा आइडल है। देखो शाहरुख खान को मैंने बहुत पसंद किया है, उनकी मैंने फिल्में बहुत देखी है, तो कहीं ना कहीं वो अंदर आर्टिस्ट के आ ही जाता है। तो वो जो स्टाइल है उनका, मैं मैंने कहा ना, नेगी जी ने कहा कि एक नया लड़का आया था, अभी आपने सुना Interview में, तो वही चीज़ थी कि Uttarakhand में उस टाइम पे जो मैं एक्टिंग करता था, शायद लोगों को कुछ नया लगा मेरे लिए, कुछ बॉलीवुड का स्टाइल लगा, तो मुझे लोगों ने पसंद भी किया। और रही बात फ़ोटो खिंचवाने की, तो ये हर एक कलाकार का सपना होता है कि ऑडियंस उसे पूछे, उससे उसका ऑटोग्राफ ले, उसका फोटोग्राफ ले। तो मेरा भी सपना सच्चा हो गया। शायद मेरे काम को सभी दर्शकों ने इतना प्यार दिया, सराहा, और ख़ास करके मेरे Uttarakhand के लोग जहाँ भी कोई मंच का प्रोग्राम हो, स्टेज कार्यक्रम होता है या शूटिंग होती है, या मैं कहीं बस से ट्रैवल करता हूँ, बस में भी लोग मुझे मिलते हैं, फ़ोटो खिंचवाते हैं, कभी-कभी लाइव भी आ जाते हैं। <laughs> तो ये एक उस भगवान का आशीर्वाद है, उसकी कृपा है कि आज फ़ोटो भी खिंच रही है, ऑटोग्राफ भी चल रहे हैं, चल ही रहा है बस।
शाहरुख खान मेरे भी फेवरेट हैं और शाहरुख खान आपने कहा कि वो आपके आइडल हैं, लेकिन अगर शाहरुख खान कहे कि गुरो गुरो छोमी गुरो, तो वो जच नहीं रहा, लेकिन Pannu Gusain ने वो भी करके दिखाया है। तो वो कैसे, एक बार डायलॉग पहले सुनाएंगे, उसके बाद इसके पीछे की कहानी जानेंगे।
शाहरुख खान के जो डायलॉग है वो कुछ और है, पर अभी नेगी जी ने कहा कि गुरो छोमी गुरो बोलना है, तो मैं कोशिश करता हूँ कि उसको कैसे बोलेंगे शाहरुख खान साहब। हे हरे गुरो छोमी गुरो, हाँ अरे मैं ढस तो नहीं छुआ, हे जिंदगी जी मैं घल घोल दूँ, हे गुरो छोमी गुरो।
तो ये देखिए, अगर मैं खुद आंखें बंद करके सुनूं तो मुझे लगेगा कि शाहरुख खान यहाँ पे बैठ के ये डायलॉग सुना रहे हैं, लेकिन Uttarakhand के शाहरुख खान तो हमारे साथ मौजूद हैं ही। तो अब क्वेश्चन ये होगा कि आप आपने बहुत सारे गायक कलाकारों के साथ आ, गाने किए, फिल्में भी की, आपका फेवरेट सिंगर कौन है? ये सवाल बहुत बड़ा पूछा जा, बहुत लोग पूछते हैं, लेकिन मैं आपसे ज़रूर पूछूंगा और आप इसका जवाब देंगे, आप टालेंगे नहीं इसको, क्योंकि कई लोग टाल देते हैं।
देखिए मुझे अभी और नेगी जी काम करना है, आप मुझे लड़वाइए मत प्लीज़, वरना बहुत बड़ा पंगा हो जाएगा। लेकिन फिर भी आ, कुछ ऐसे कलाकार हैं जिनको हम सुन रहे हैं, आज भी सुन रहे हैं, जिन्होंने बहुत कम समय में लोगों के दिल में जगह बनाई है, उनमें से कुछ ऐसे कलाकार भी हैं। बाकी रही बात फेवरेट कलाकार की, तो आपके और मेरे, हम सबके कलाकार, सबके जो फेवरेट है नेगी जी, वो सभी के फेवरेट है Uttarakhand में, चाहे वो हमारे कुमाऊं ज़िले से हो या जौनसार से हो या गढ़वाल से। और रही बात यूनिक जो नए अभी रॉक स्टार है, तो मैं रॉक स्टार बोलता हूँ इंदर आर्य भाई को। उनकी हर एक आवाज़, उनके हर एक गाने जो जवां दिलों की धड़कन जो बन चुके हैं आज इंदर भाई। जिस भी महफिल में जाऊँ, मैं किसी प्रोग्राम में जाता हूँ, कहीं शादी में, कभी पार्टी वार्टी में, तो हर जगह इंदर आर्या छाए रहते हैं। तो वो उनको सलूट है, उनकी गायकी को सलूट है, उनकी बुलंद आवाज़ को सलूट है। और मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि इंदर भाई निरंतर यूं ही अपनी बुलंद आवाज़ में गाने गाते रहे और सबों का दिल जीतते रहे अपनी गायकी से।
खैर इंदर आर्य तो सुपरस्टार हैं ही, लेकिन अगर आप जब दिल्ली में थे तो आपने मुंबई जाने का नहीं सोचा कि मैं बॉलीवुड की ओर जाऊं? आप वापस पीछे पहाड़ गए और वहां आपने इतना बड़ा नाम कमाया, तो आपको कभी ख्याल नहीं आया कि आपको बॉलीवुड की ओर जाना चाहिए? और आइडल भी आपके शाहरुख खान थे।
वैसे आ, कभी सोचा नहीं कि मैं बॉलीवुड जाऊं, क्योंकि मुझे लगता है कि वहाँ के लिए बना नहीं था, क्योंकि वहाँ इतना कंपटीशन है। अगर मैं इतना नाम कमाने के बाद Uttarakhand में अगर मैं बॉलीवुड जाता तो मुझे दोबारा जीरो से स्टार्ट करना पड़ता, फिर फिर बहुत सारा स्ट्रगल करना पड़ता है। और जो मुझे लगता है नेगी जी कि बॉलीवुड में एक गॉड फादर होना बहुत ज़रूरी है, जो आपको एक अच्छा मुकाम दे, अच्छा एक प्लेटफॉर्म दे सके, क्योंकि स्ट्रगल तो वहाँ दुनिया कर रही है, सबको काम नहीं मिलता। बेशक शायद मेरा टैलेंट अच्छा हो, आपको लगता है मैं टैलेंटेड हूँ, मैं इतना कुछ कर लेता हूँ, लेकिन मुंबई समंदर है, वहाँ मुझसे भी कई गुना बड़े अच्छे आर्टिस्ट वहाँ स्ट्रगल कर रहे हैं आज भी। तो मुझे लगा कि वहाँ जाना बेकार है, मैं अपने देवभूमि में रहकर जो Uttarakhand के लोग हैं उनके दिलों में राज करूँगा और यही काम करूँगा। और काम आज भी कर रहा हूँ, इतने वर्षों से कर रहा हूँ। शायद जो मेरे साथ के जो आर्टिस्ट थे कई उन्होंने छोड़ भी दिया, पर मैं अभी भी अपनी कलाकारी का घोड़ा दौड़ा रहा हूँ जब तक जान रहेगी शरीर में।
तो जब कैसेट्स का दौर गया था तो थोड़ा मुश्किलें आई होंगी, क्योंकि अचानक से कैसेट्स बंद हो गई थी। तो उस बीच में आपने म्यूज़िक सॉरी डांस टीचर का रोल प्ले किया था किसी स्कूल में, तो वो क्या किस्सा है?
हाँ, बिल्कुल 2012-13 के बाद सीडियाँ भी पायरेटेड होने लग गई थी, बहुत सारे काम भी बहुत कम हो गया था, बड़ी बड़ी कंपनियों ने काम करना बंद कर दिया था। और फिर हमारे गढ़वाल में इतना पैसा भी नहीं था, मतलब एक्टरों को इतना पैसा नहीं मिलता था कि हम लोग कुछ अच्छा अपने आप को सेटअप कर सके। तो मुझे लगा ये छोड़नी चाहिए लाइन। फिर मैंने जॉब करी दोबारे से और हमारी एक साथी कलाकार है आशा जोशी जी, उन्होंने मुझे अपने स्कूल में, वो खुद म्यूज़िक टीचर हैं, तो उन्होंने मुझे भी म्यूज़िक टीचर अपने स्कूल में एक जॉब लगाई, तो वहाँ एज ए डांस टीचर और म्यूज़िक टीचर मैंने काम किया कुछ टाइम के लिए। फिर मैं फिर से मंच की तरफ बढ़ गया, रंगमंच की तरफ, स्टेज की प्रोग्राम की तरफ, क्योंकि स्टेज प्रोग्राम में अच्छा पैसा भी है और लाइव आप एक कोई भी कलाकार हो, चाहे मैं हूँ या नेगी जी, इंद्र आर्या, गजेंद्र राणा, जो भी है, लाइव वाह वाह लूटने को मिलती है। तो मुझे बहुत अच्छा लगा मंच। मैंने पहले भी कुछ टाइम स्टेज प्रोग्राम किए थे, फिर मैंने बहुत टाइम स्टेज प्रोग्राम किए, बीच बीच में कुछ फिल्में ज़रूर करी मैंने, लेकिन 2021 के बाद से मैं फिर से इस लाइन में आया, वीडियो लाइन में। और इत्तेफाक देखिए, उस टाइम भी नेगी जी ने हिट करवाया था और इस बार भी 2021 में नेगी जी का गाना आया था तेरी माया माँ, उनका मुझे कॉल आया कि पन्नू कहाँ हो तुम, एक गाना करना है। तो मुझे लगा यार मैं, मुझे गाना, मैं तो अब उम्र भी हो गई है और मुझे गाना करने के लिए नेगी जी बुला रहे हैं। नहीं बल यू गाणो बल तेनी कन और यू गीत ये कोने लिखियो छु तो यू गाणो गाणो तो शूटिंग में आ जा। और नेगी जी का फ़ोन आना मेरे लिए तो <laughs> मेरे लिए हर किसी के लिए एक बहुत बड़ी बात है। और मैं तुरंत मैं Dehradun गया और तेरी माया माँ सदन्यू झगड़ा, इस गाने को नेगी जी मैंने किया। और इस गाने के आने के बाद फिर से मेरी एक्टिंग लाइन की जो रेलगाड़ी चल गई और आज निरंतर काम कर रहा हूँ और कर ही रहे हैं काम। <laughs>
इस गाने में आप उनकी बहू के साथ अभिनय करते हुए नजर आए, कनकुएनी बोलू तेरा दगड़ा। तो अब एक आखिरी सवाल मैं आपसे पूछूंगा कि आपकी, आपका फेवरेट गाना जिसमें आपने अभिनय किया हो, नहीं किया हो, लेकिन आपके जो दिल के सबसे करीब है, वो कौन सा गाना है?
मैंने कहा कि नेगी जी के तो गाने जो है वो हमको हमारे दिल में लगते हैं, मतलब उन गानों को नेगी जी ने ऐसा बना दिया कि हम जैसे उन्हें जी रहे अपने आप में, उनको हम गाने को जी रहे होते। और ऐसे ही गाना नेगी जी का मुझे आज भी याद है, उस गाने में अभिनय भी मैंने किया नेगी जी। चल दुनिया से दूर चली जोला, ओ यूं आँखों का नेड़ू ऐ जा चल चल, ऐजा दे भगानी का गाना। और अपने उस टाइम का जब मैंने एक वीडियो शूट किया था, सबसे बड़ा वीडियो था ये, सबसे महंगा वीडियो शूट था टी सीरीज कंपनी से। और मुझे आज भी याद है कि मसूरी की गली में जब हम शूटिंग कर रहे थे होटलों में, तो जो क्राउड हमको देखने के लिए आ रहा था, मेरे साथ भावना भाकुनी जी Uttarakhand की पहली सुपरस्टार हीरोइन, हम दोनों का गाना था। तो ये गाना मेरे लिए ऐतिहासिक गाना मैं बोलूँगा और ये गाना मुझे बहुत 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 पसंद है। और आप मेरी इंस्टाग्राम वीडियो देखेंगे ना तो ज़्यादातर वीडियो मैंने इसी गाने में बना रखी है।
पन्नू जी, जब बचपन में आप इस प्रकार के रोल करते थे, मिमिक्री करते थे या मंचों पर कई प्रकार की हास्य कलाकारियाँ करते थे, रामलीला में कई भूमिकाएं निभाते थे, और जब आप इस इंडस्ट्री की ओर जा रहे थे तो कई ऐसे आपके दोस्त रिश्तेदार रहे होंगे जिन्होंने आपको डिमोटिवेट किया होगा और कहा होगा कि यार पन्नू ये क्या कर रहे हो, तुम कुछ और करो, नौकरी करो, घर परिवार बनाओ। तो और जब आप सुपरस्टार बन गए तो आज वो कहते होंगे कि हेलो पन्नू जरा, और कोई है ऐसा दोस्त मतलब जो तब तो डिमोटिवेट करता था या रिश्तेदार कोई, और अब कहता है कि यार पन्नू जैसे जो होगा Uttarakhand का सुपरस्टार है तो Pannu Gusain है।
हाँ नेगी जी देखो, ये तो हर कलाकार की ज़िंदगी में ऐसे बंदे तो मिलते ही मिलते हैं। मुझे भी मिले, मेरे रिश्तेदारों ने मुझे बहुत मना किया, क्योंकि हमारे परिवार में नाच गाना तो अलाउड नहीं था बिल्कुल भी, वही खाती गुसाई है, ऐसे कैसे काम करेगा। लेकिन मेरी जिद थी मुझे एक्टर बनना है, क्योंकि जब एक बार लग गया मुंह में शेर के खून तो तुम्हें बताइए शेर तो फिर शिकार करेगा करेगा। ऐसे ही मेरे साथ भी हुआ। मैंने कहा नहीं जी, आप पापा चाहे कोई भी है, मेरी मम्मी ने मुझे बहुत सपोर्ट किया, मेरे बड़े भाई देवेंद्र, उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया शुरू से ही कि नहीं तू कर, हम तेरे साथ हैं। और मेरी मम्मी तो इतने मंदिरों में गई मेरे लिए कि मेरा बड़ा, मेरा बेटा जो है बहुत बड़ा हीरो बने Uttarakhand का, चाहे वो वैष्णो देवी की यात्रा करनी हो, चाहे बद्री केदारनाथ, हर जगह गई मेरे लिए। और आज उस माँ की ही दुआएं हैं जो आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ और आज भी काम कर रहा हूँ इंडस्ट्री में। रही बात डिमोटिवेट करने की, तो आज भी करते कई लोग। मेरी इंडस्ट्री के ही कई ऐसे कलाकार लोग हैं कि जिन्होंने भी कुछ टाइम पहले मुझे ये कहना शुरू कर दिया था इंडस्ट्री में, एक अफवाह चला दी थी एक कि पन्नू के दिन चले गए, पन्नू अब बूढ़ा हो गया है, वो उसकी बस की कुछ भी नहीं है। लेकिन तभी एक ऐसा भगवान ने कुछ ऐसा चमत्कार किया कि बलमा गाना मेरा रिलीज हुआ और बलमा गाना Uttarakhand का मिलियंस में गया वो गाना और सुपर हिट हुआ वो गाना, और उन लोगों के मुंह बंद हो गए। लेकिन फिर कुछ जो बचे कुछ लोग थे जिन्होंने एक टोंट कसी, अब कभी कभी तुक्के लग जाते हैं, कभी कभी तुक्के लग जाते हैं, तो उनका तुक्का वाला जो उनकी जो लाइन थी उसको मुंह बंद करने के लिए क्रीम पाउडर ने एक ऐसी एंट्री मारी कि सबके मुंह बंद है और आज तक मुंह बंद है। क्योंकि उसके बाद ढायत की धमेली, मतलब मैं धन्यवाद करना चाहूँगा मसक बीन का, सोहन चौहान भाई का, कि जिन्होंने मुझे इतना सुपरहिट गाना करने का मौका दिया। क्रीम पाउडर, ढायत की धमेली, बड़े बड़े गाने करने के मुझे मौके मिले मसक बीन से, तो मसक बीन का भी दिल से धन्यवाद।
मैं सवाल पे आने ही वाला था क्रीम पाउडर का, लेकिन आपने पहले ही उसका जिक्र कर दिया, तो चलिए उसी को शुरुआत करता हूँ कि आ, जब आपको परिवार से अपनी माँ की तरफ से इतना सपोर्ट मिल रहा था, माँ की दुआएं थी साथ में, उसके बाद लगातार निरंतर आपका प्रयास भी, मेहनत भी जारी थी, फिर एक गाना आता है क्रीम पाउडरा, और सारी हवाएं जो लोग कहते हैं कि Pannu Gusain के दिन चले गए, पन्नू बूढ़ा हो गया, वो सारी हवाएं उनके विपरीत चलने लगती हैं। तो क्रीम पाउडर चौवन मिलियन व्यूज़ यूट्यूब पर हैं, और आज Uttarakhand में मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसी शादी होगी जो इस गाने के बिना पूरी होती होगी। ये गाना हर शादी में बजाया जाता है, चाहे वो जौनसार में शादी हो, गढ़वाल में हो या कुमाऊं में हो। और कुमाऊनी भले ये गाना है, लेकिन इसको ज़्यादा प्यार गढ़वाल और जौनसार में मिला है। तो इस गीत की कहानी आप बताएंगे कि किस प्रकार ये आपकी झोली में ये गीत आया और आपने इसमें वो कमाल कर दिया, वो अपनी निर्मला को जो आपसे रूठी हुई थी उसको ऐसे मनाया कि आज भी लोग उस गाने को बड़ी दीवानगी के साथ सुनते हैं और अभी भी उसको डीजे, अगर उसे DJ song number one DJ song कहा जाए तो गलत नहीं होगा।
नेगी जी, Uttarakhand Tak के जितने भी दर्शक वीडियो देख रहे हैं उनको मैं बता दूं कि मेरी लाइफ में दो गाने तो वाकई में ऐसे आए हैं जिन्होंने मतलब ज़िंदगी पलट दी 2021 के बाद। उससे पहले मैंने ये लाइन बीच में छोड़ सी दी थी, मैं छोड़ ड्रॉप कर चुका था। लेकिन रही बात हिट गाने की, क्रीम पाउडर से पहले मैंने गाना बलमा। अच्छा देखिए, कहते हैं ना जब खुदा मेहरबान तो गधा पहलवान, तो ऐसी ही मेरे साथ भी घटना घटी। और मैं बलमा गाना जो था कोटा का बटन, मैं उसे करने के बिल्कुल मूड में नहीं था। मुझे लगा सारी लाइन लड़की की है, मैं क्या करूँगा, मेरा तो कुछ लिपसिंग ही नहीं है, मैं तो पिस जाऊँगा, ये सारा सीन लड़की के है, मैं क्या करूँगा गाने में। लेकिन आ, मुझे सैंडी भाई ने फोर्स किया कि नहीं भाई ये गाना करना है आपको, करना है, करना है, करना है। और फिर मैंने चलो अब चाहे इसको तुम पैसों के खातिर लगा लो, चाहे काम के खातिर, मैंने गाना किया बलमा, और बलमा भी सुपर हिट हुआ। और सेम ऐसे ही क्रीम पाउडर में भी हुआ। मैं क्रीम पाउडर करना नहीं चाह रहा था, इसकी वजह थी कि मैंने कहा यार कुमाऊनी लैंग्वेज में बोल नहीं पाऊँगा, मुझे प्रॉब्लम होती है, मैं गढ़वाली ज़्यादातर करता हूँ और उसमें घसनी के लेने मेला बबे चूड़िया ला, ये मैं शब्द कैसे याद करूँगा। और मेरे पास टाइम नहीं था क्योंकि मेरे प्रोग्राम भी चल रहे थे। तो सोहन भाई ने मुझे कहा कि पन्नू भाई आप एक दिन का टाइम निकालो, हम गाना एक दिन में ही करेंगे। तो मैं इस सोच के साथ मैं आया, चलो भाई एक दिन का टाइम है, चलो कर लेते, देखी जाएगी। और जब मैं आया तो आप यकीन करोगे 11 बजे हमने गाना शूट शुरू किया, बारिश शुरू हो गई, मैं घबरा गया, मैंने गाना नहीं हो पाएगा। लेकिन हमने 4 घंटे में ये गाना शूट किया और इस गाने को भगवान ने पहले लिखा हुआ था ये गाना मिलियंस में जाने वाला है, सबको दिल में छाने वाला है। तो नेगी जी इस गाने को 4 घंटे में हमने शूट किया, पूरी मेहनत शूट किया। और ये गाना Uttarakhand ही नहीं, कुमाऊं के ही नहीं, जौनसार के नहीं, देश की जो अलग जो पंजाबी लोग हैं, जो बिहार के लोग हैं, जो हरियाणा के लोग हैं, सभी पसंद करते हैं और हर डीजे में ये गाना बजता है। तो ये गाना सबके दिलों की धड़कन बना हुआ है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद पन्नू भाई हमारे साथ बात करने के लिए।
और आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद नेगी जी, और खासकर Uttarakhand Tak के जितने भी दर्शक हैं सभी का बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने पूरा Interview देखा। और जिन्होंने Uttarakhand channel यूट्यूब में अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, ताकि Uttarakhand की बढ़िया बढ़िया खबरें, Uttarakhand के अच्छे अच्छे Interview आपको देखने को मिलते रहे। जय Uttarakhand, जय भारत।
तो ये थे Uttarakhand के सुपरस्टार Pannu Gusain, जिन्होंने सिर्फ अपने अभिनय से नहीं, अपनी आवाज़ से, अपनी मिमिक्री से, अपने डांस से पूरा Uttarakhand में एक अलग पहचान बनाई। Uttarakhand का शाहरुख खान उन्हें कहा जाता है। दिल्ली में जन्म हुआ, दिल्ली में ही पढ़ाई हुई, लेकिन रगों में पहाड़ दौड़ रहा था। जन्म के बाद दिल्ली में ही छोटी मोटी कलाकारी की, रंगमंचों पर गए, रामलीला में कई किरदार निभाए, लेकिन उसके बाद उन्हें पहाड़ से आवाज़ आई और जब पहाड़ आवाज़ देता है तो लौटना पड़ता है। और Pannu Gusain वहाँ गए और फिर क्या नाम उन्होंने कमाया, वो आज किसी परिचय के मोहताज नहीं है Pannu Gusain. फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहें Uttarakhand Tak, और अगली पेशकश में किसी ऐसी ही हस्ती से मैं आपको आ, आपकी मुलाकात करवाऊंगा Interview के ज़रिए। फिलहाल मुझे इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।